Dear student, good morning. I am jitendra Kumar Tiwari, आपका रासायनिक ज्ञान शिक्षक। बच्चों, आज का टॉपिक है अपक्रिया की आणविकता। किसी अपक्रिया के संतुलित रासायनिक समीकरण द्वारा व्यक्त प्रत्येक प्राथमिक पद में भाग लेने वाले अभिकारक अणुओं की कुल संख्या अपक्रिया की आणविकता कहलाती है। कहने का मतलब क्या हुआ कि कोई भी अपक्रिया है उसको पहला सर्वप्रथम संतुलित कर लिया जाएगा। संतुलित करने के बाद जो उसकी प्रत्येक प्रारंभिक या प्राथमिक पद में जितने भी अभिकारक अणु भाग ले रहे हैं वही उसकी अपक्रिया की आणविकता कहलाती है। पहला एग्जाम्पल है N H four N O two को जब हीट किया गया तो N two plus two H two में टूट गया। कितने अणु भाग ले रहे हैं? एक अणु, तो इसे हम एक आणुक अपक्रिया कहते हैं। H two plus I two arrow two H I. अब यहाँ पे कितने अणु भाग ले रहे हैं? दो, क्योंकि हाइड्रोजन भी गैस है, आयोडीन भी गैस है, दो अणु, इसे हम द्विअणुक अपक्रिया कहते हैं। Two N O plus O two arrow two N O two, यहाँ कितने अणु भाग ले रहे हैं? एन ओ के दो अणु और ऑक्सीजन ओ टू के एक अणु, दो एक तीन, तो इसे हम त्रिअणुक कहते हैं। अपक्रिया की कोटि, किसी अपक्रिया में अभिकारक अणुओं की वह संख्या जो अपक्रिया का वेग नियम लिखने में प्रयुक्त होती है या अपक्रिया के वेग को प्रभावित करती है, उस अपक्रिया की कोटि कहलाती है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जब अपक्रिया है उसमें अभिकारक अणुओं की वह संख्या जो अपक्रिया का वेग नियम लिखने में या अपक्रिया के वेग को प्रभावित करने में प्रयुक्त होती है उसे हम अपक्रिया की कोटि कहते हैं। अपक्रिया की वेग समीकरण में व्यक्त अभिकारकों की सांद्रता पदों की घातों का योग अपक्रिया की समग्र कोटि कहलाती है। आभासीय एकाणुक अपक्रिया क्या है? ऐसी अपक्रियाएं जिनकी अपक्रिया कोटि का मान एक तथा अपक्रिया की आणविकता का मान दो या दो से अधिक होता है, आभासीय एकाणुक अपक्रिया कहलाती है। कहने का मतलब C H three C double O C two H five ethyl acetate plus H two O arrow C H three C double O H plus C two H five O H. अब यहाँ पर देखा जाए तो अपक्रिया कोटि का मान कितना है? एक, क्योंकि एच टू ओ हमारा जब आयनाइज्ड हो जाता है, टूट जाता है, तो H two plus O two में टूट जाता है, इसकी कोई भी कोटि नहीं होती। तो कोटि कितनी है? एक, लेकिन आणविकता कितने? दो, एथिल एसीटेट और एच टू ओ। तो वेग बराबर D X upon D T equal का K C H three C double O C two H five. शून्य कोटि की अपक्रिया, वह अपक्रिया जिसकी दर अभिकारक की सांद्रता के शून्य घात के समानुपाती होती है, शून्य कोटि की अपक्रिया कहलाती है। H two plus B R two दोनों गैसें हैं, गर्म किया गया, एच बी आर हो गया, तो इसकी कोटि कितनी हो जाएगी? जीरो। प्रथम कोटि की अपक्रिया क्या है? वह अपक्रिया जिसकी दर अभिकारक की सांद्रता के प्रथम घात के समानुपाती होती है, प्रथम कोटि की अपक्रिया कहलाती है। N H four N O two arrow N two plus two H two. N H four N O two कितने हैं? प्रथम कोटि।